पर हम लोग इसके लिए भी लिख लेते हैं let alpha and beta are zeros of polynomial polynomial f x है ना? अच्छा हमारे पास सम ऑफ़ जीरोज है ना? और प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज दिया हुआ है। ठीक है, ये दो चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। थोड़ा इसको नीचे लिखते हैं। ठीक है, ये हमारे पास दिया हुआ है। अब देखिए इसके बाद मैं क्या करता हूँ। मैं यहाँ पे पॉलिनोमियल एफ़ एक्स को लिख सकता हूँ। के इंटू में x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta where where k is any constant ये आपका कोई कांस्टेंट हो सकता है के चलिए समझिए आगे इसके बाद, इसमें हम लोग रखते हैं। तो क्या हो जाएगा? K इंटू में x square minus alpha plus beta का value minus three by two root five x है और प्लस अल्फ़ा बीटा क्या है? अल्फ़ा इंटू बीटा जो है माइनस का वन बाई टू है। ठीक है? अच्छा यहाँ से हमारा polynomial f x equal to में क्या आ जाएगा? के इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा three by two root five x और यहाँ plus minus minus one by two, ठीक है? और यहाँ लिख सकते हैं कि where k is any constant any constant, समझ रहे हैं ना? चलिए अब इसके बाद देखिए, ये तो हमने पॉलिनोमियल निकाल दिया, अभी हमें इसे factorization के द्वारा इसका जीरोज निकालना है। तो चलो अब हम लोग क्या करते हैं, नाउ हमारे पास एफ़ एक्स इक्वल टू क्या आया है, के इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस का three by two root five x minus one by two, यही ना है। चलिए अब इसका factorization करने के लिए हम लोग नीचे पहले एलसीएम लेते हैं। तो के इंटू में क्या हो जाएगा, नीचे एलसीएम इसका टू रूट फाइव ही होगा, इसमें नीचे वन है, वन से इससे डिवाइड करेंगे two root five x square से इंटू करेगा तो two root five x square, इसमें डिवाइड करेंगे वन, वन जाके ऊपर इंटू करेगा तो थ्री एक्स, इसमें डिवाइड करेंगे तो रूट फाइव आएगा, रूट फाइव जाके वन से इंटू करेगा तो रूट फाइव। तो हम लोग क्या करेंगे, के बाई में two root five into two root five x square plus का थ्री एक्स माइनस का फाइव, ठीक है। अब देखिए इसके बाद अब हम इस, इसका क्या करना होगा, माइनस का रूट फाइव है, या अब इसका factorization करना होगा। तो k by two root five, आप देखो यहाँ पर आप इसमें इससे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का टेन एक्स स्क्वायर आएगा, तो इसको दो पार्ट में करना होगा, तो two root five x square plus का फाइव एक्स माइनस का टू एक्स माइनस का रूट फाइव, ठीक है। अब चलिए k by two root five bracket के अंदर यहाँ पे क्या कॉमन होगा, यहाँ पे आपका कॉमन हो जाएगा रूट फाइव एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर बचेगा आपका टू एक्स और प्लस एक यहाँ रूट फाइव बच जाएगा। आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये फाइव एक्स हो जाएगा, इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ two x plus root five यहाँ भी हो जाएगा। ठीक है तो यहाँ पे दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया तो आप इसे अब लिख सकते हैं k by two root five into में यहाँ पे इन दोनों को कॉमन करेंगे two x plus root five को तो यहाँ पे आपका रूट फाइव एक्स और माइनस वन बच जाएगा। अब ये क्या है, एफ़ एक्स है। अब इसका ज़ीरो निकालने के लिए हमें एफ़ एक्स इक्वल टू में क्या कर देना होगा, ज़ीरो। चलिए अब इसके बाद देखते हैं क्या हो जाएगा, के बाई में two root five into two x plus root five into root five x minus one equal to zero. ये जाके डिवाइड होगा ज़ीरो से तो ज़ीरो हो जाएगा, बच जाएगा आपका two x plus root five into में root five x minus one equal to में ज़ीरो। अब यहाँ से अलग अलग कर देते हैं, two x plus root five equal to में ज़ीरो और root five x minus one equal to में ज़ीरो। ठीक है, तो यहाँ पे टू एक्स इक्वल टू में माइनस का रूट फाइव यानी एक्स इक्वल टू में माइनस का रूट फाइव बाई टू और यहाँ देखिए root five x equal to में वन यानी एक्स इक्वल टू में वन बाई रूट फाइव, तो यही आपके दो जीरोज हो जाएँगे। समझ रहे हैं ना। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए।